नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का NCERT के लाइव फोन इन प्रोग्राम में और मैं हूं आपके साथ दिव्या। दर्शकों, आज हम जानेंगे हिंदी का एक चैप्टर है ट्वेल्थ क्लास का और जिसका नाम है बादल राग। यह एक कविता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। इस पर विस्तार से बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं प्रोफेसर संध्या सिंह मैम। हमारे साथ भाषा शिक्षा विभाग NCERT से हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका।
नमस्कार
जी। मैम, हमारे ये जो कवि हैं, इस कविता में हम आगे बढ़ें उससे पहले मैं जानना चाहूँगी कि ये जो हमारे कवि हैं निराले से, इनके बारे में कुछ बताइए।
साथियों, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के नाम से आप अपरिचित नहीं होंगे, क्योंकि कम से कम छठी से बारहवीं तक लगातार लगभग हर क्लास न सही तो हर स्तर पर, जैसे उच्च प्राथमिक स्तर पर और माध्यमिक स्तर पर और उच्च माध्यमिक स्तर पर, आप तीनों स्तर पर कम से कम निराला की कविताएं तो ज़रूर आपने पढ़ी होंगी। और इसके पहले आपने Primary में भी संभवतः कुछ थोड़ा बहुत पढ़ा होगा। और अगर हिंदी साहित्य के इतिहास से थोड़ा वाकिफ़ होंगे, थोड़ा भी नाम जानते होंगे, तो आप जानते होंगे कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के कवि माने जाते हैं, छायावाद के स्तंभ कवि माने जाते हैं। चार महत्वपूर्ण कवि हैं, उनमें एक बड़ा नाम निराला का है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद जी और सुमित्रा नंदन पंत और महादेवी वर्मा जी। चार महत्वपूर्ण कवि हैं, स्तंभ माने जाते हैं। इसके अतिरिक्त और भी छिटपुट कवि हैं, लेकिन ये चार महत्वपूर्ण कवि हैं। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला से अपरिचित आप नहीं हैं, बावजूद इसके थोड़ी सी चर्चा ज़रूर हम इनकी करेंगे, क्योंकि एक नए सिरे से याद कर लेना ज़रूरी होता है और पूरे देश के विद्यार्थियों के लिए मायने रखता है। और एक बड़ा कवि है निराला, केवल भारत के नहीं, मैं मैं तो इनको कहूँगी कि विश्व के कवि के रूप में इनको देखा जाना चाहिए। भारत में भी बहुत से महत्वपूर्ण कवियों में इनका एक नाम आता है, तो विश्व कवि के रूप में मैं इनको देखती हूँ। पहली बात तो ये कि 1899 में दिव्या इनका जन्म हुआ था, ये बच्चों को जानना चाहिए, विद्यार्थियों को जानना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म।
और 1961 में इनकी मृत्यु हो गई थी। जन्म इनका बंगाल में हुआ था, महिषा दल नाम का जगह है और ये मेदिनीपुर के ज़िले में, बंगाल के मेदिनीपुर इलाके में है।
हम्म।
और काफ़ी बचपन उनका वहीं बीता और बचपन में पढ़ाई लिखाई कुल मिलाकर बांग्ला में हुई, तो बांग्ला का संस्कार इनके पास रहा।
हम्म।
इसके बाद धीरे धीरे फिर आ गए उन्नाव में, जहाँ इनका गांव है जिसका नाम है गढ़ाकोला। तो उन्नाव आ जाने के बाद से वहाँ पर इन्होंने उसको जारी रखा।
और फिर उनका विवाह हुआ, जिनकी इनकी पत्नी का नाम था मनोरमा देवी। इनकी पत्नी संगीत और चित्रकला में काफ़ी रुचि थी उनकी, तो संगीत और चित्रकला से इनका एक संबंध बना और पत्नी के कारण बना। ये महत्वपूर्ण बात है क्योंकि आमतौर पे पत्नी के पत, पतियों के कारण पत्नी की रुचियां बनती हैं, लेकिन पत्नी के कारण पतियों की रुचि बनना ये महत्वपूर्ण बात है।
जी। हम्म।
तो संगीत और चित्रकला से इनका एक झुकाव हुआ और यही नहीं, हिंदी में भी झुकाव इनका मनोरमा देवी के कारण ही हुआ।
हम्म। जी।
पहले तो बांग्ला का संस्कार था और बांग्ला का संस्कार होने के कारण बांग्ला में ही लिखाई पढ़ाई हुई थी, तो लिखना भी काफ़ी हद तक बांग्ला में ही रहा।
हम्म। हम्म।
लेकिन बाद में इन्होंने हिंदी में जो लिखना शुरू किया, यह दबाव काफ़ी हद तक मनोरमा देवी के कारण हुआ और फिर हिंदी का एक संस्कार हुआ। और हिंदी का ऐसा संस्कार कि निराला ने हिंदी के तरह तरह के प्रयोग किए, तरह तरह के प्रयोग इनकी रचनाओं में दिखाई पड़ेंगे और वो आप पाएंगी।
जी।
आ, इनकी बहुत सी रचनाएं जो स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं। पहली किताब इनकी अनामिका थी। अनामिका के बाद आप पाएंगे परिमल, गीतिका, बेला, नए पत्ते, अणिमा, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, ये तो इनके नए काव्य संग्रह थे। लेकिन कुकुरमुत्ता के बाद एक और काव्य संग्रह सांध्य काकली के नाम से, ये अधूरा है, उनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुआ, तो सांध्य काकली के नाम से वो प्रकाशित है।
जी।
और बाद में कुछ गद्य भी इसके साथ साथ उन्होंने लिखते चले गए, चतुरी चमार, कुल्ली भाट, बिल्लेसुर बकरिहा। ये जितने चरित्र हैं ये इनके जीवन से जुड़े भी रहे, ये केवल काल्पनिक चरित्र नहीं है, ये इनके जीवन में इनके संबंध रहे और उन्हीं लोगों को इन्होंने चरित्र बनाया और बिल्कुल आम आदमी ये चरित्र बने और इन पर इन्होंने किताबें लिखी। काले कारनामे के नाम से भी किताब आई। आठ खंडों में इनकी निराला रचनावली अब प्रकाशित हो चुकी है, तो वो आप सब देख सकते हैं। और ये इसलिए भी ज़रूरी है कि किसी कवि को ठीक से समझने के लिए उसका साहित्य का कुछ हिस्सा तो कम से कम हमको पढ़ना ही चाहिए, जानना ही चाहिए, कुछ हिस्से जान सकें। और इन पर जिन पर बड़े-बड़े लोगों ने काफ़ी काम किया है, रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास बहुत ही जाना माना है और चर्चित माना जाता है, उसके बिना हिंदी साहित्य के इतिहास की चर्चा नहीं की जा सकती है। मैं आपको बता दूं साथियों कि पहला जो संकलन आया, पहला जो उसका संस्करण आया था आ, हिंदी साहित्य के इतिहास का, उस संस्करण में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का नाम भी नहीं है। यह हैरानी की बात है। छायावाद का जिक्र है लेकिन उसमें इनका नाम नहीं है। केवल दो कवियों का उसमें जिक्र आता है और वो आता है सुमित्रा सुमित्रानंदन पंत और जयशंकर प्रसाद का, और महादेवी का भी बाद में चल करके नाम आता है अगले अगले संस्करणों में। यानी बाद में चल करके आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को भी, जो बड़े आलोचक थे, जिनके स्टैंप के बगैर कोई कवि नहीं बन सकता था, <laughs> कोई लेखक नहीं बन सकता था, ऐसा आलोचक उस ज़माने का।
जी।
आज भी ऐसा चलता है, उस ज़माने में भी ऐसा चलता था। तो उन्होंने पहले इतिहास में इनका नाम नहीं रखा, ये बड़ी बात है। और ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि हम लोग जैसे मिर्ज़ा गालिब का नाम सुनते हैं उर्दू में, मिर्ज़ा गालिब के साथ भी बिल्कुल यही कहानी है कि शुरू शुरू में जब तक वो जीवित रहे तब तक वो उतने चर्चित नहीं हुए, उतने बड़े कवि नहीं माने गए। आज हम उर्दू शायरी की बात करें तो मिर्ज़ा गालिब के बगैर काम हो ही नहीं, चल चल ही नहीं सकता है।
जी।
इसी तरह से हिंदी में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला शुरुआत में उस तरह से जाने नहीं गए। ये इसलिए महत्वपूर्ण है कि ज़रूरी नहीं है कि समय में ही लोगों को जान लिया जाए।
हम्म।
जो समय के बहुत बीत जाने के बाद भी, समय के काफ़ी लंबे अंतराल के बाद भी एक बड़ा बड़े कवि के रूप में जीवित रहता है, दरअसल वही बड़ा कवि है। ज़रूरी नहीं कि आज जिसकी चर्चा हो गई वो बड़ा कवि हो गया, बिल्कुल भी नहीं।
जी। हम्म।
आने वाले समय उसको कैसे आक, आकलन करता है ये बड़ा महत्वपूर्ण है।
हम्म।
निराला के साथ भी यही हुआ। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के बारे में मैंने एक बात बताई थी कि संगीत इनको प्रिय था, संगीत चित्रकला के प्रति इनकी रुचि है जो इनकी कविताओं में दिखाई पड़ता है, ये हमें जानना चाहिए।
हम्म। हम्म।
एक बात और हमें जानना चाहिए, बंगाल में जिस तरह से रविंद्र संगीत रविंद्र संगीत काफ़ी जाना माना है, वहाँ जन जन के मुख पर रविंद्र संगीत है और मेरा ख्याल है हर घर में एक व्यक्ति तो ऐसा होगा ही जो रविंद्र संगीत गाता होगा उनके यहाँ। लेकिन चूँकि बंगाल में रहे हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तो कहीं ना कहीं इनके मन में भी एक ये ख्वाहिश थी, ये इच्छा थी कि हिंदी में भी क्यों नहीं निराला संगीत जैसी कोई रचना हो। <laughs> निराला संगीत की रचना वो करना चाहते थे, एक इस तरह का बनाना चाहते थे, जिसके लिए इन्होंने गीतिका की रचना की। गीतिका इनकी पुस्तक है। गीतिका की रचना शास्त्रीय संगीत में बद्ध करके लगभग सारी कविताएं उसकी शास्त्रीय रागों पर आधारित हैं।
हम्म।
तो शास्त्रीय रागों पर आधारित वो कविताएं हैं और ये सोचकर ही कहीं ना कहीं निराला ने ये लिखा था, जिसका एक बहुत चर्चित बच्चा बच्चा जानता है, हर कोई वो जानता है, वरदे वीणा वादिनी वरदे, कौन नहीं जानता है। तो ऐसे बहुत से गीत उन्होंने लिखे जो शास्त्रीय रागों पर आधारित थे। तो कहीं ना कहीं उनके मन में ये कल्पना थी, ये ख्वाहिश भी थी कि हिंदी इतना इतने लोगों की भाषा है, क्यों न एक निराला संगीत जैसी रचना, एक निरालापन लिए हुए संगीत रचना हो।
जी।
हालांकि ये संभव नहीं हुआ, गीता गीतिका की अपनी समस्याएं थी, क्योंकि उसमें संस्कृत में चूंकि बहुत ज़्यादा तत्सम पदावली और बहुत ज़्यादा संस्कृत निष्ठ होने के कारण हो सकता है वो गाए जाने में थोड़ी सी कठिनाइयाँ भी आई, वो समस्याएं भी थीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये निराला के साथ था। निराला की एक और महत्वपूर्ण बात है कि वो मुक्त छंद के प्रवर्तक माने जाते हैं। मुक्त छंद की शुरुआत निराला से ही होती है। लेकिन इसके साथ ही दिव्या जान लेना चाहिए हमारे विद्यार्थियों को कि मुक्त छंद के प्रवर्तक होने के बाद भी छंदोबद्ध कविताएं भी शायद इनसे बेहतर बहुत कम लोग लिख पाए होंगे।
जी। हम्म। हम्म।
राम की शक्ति पूजा जो बहुत मशहूर है, लंबी कविता इनकी तीन मशहूर है जिनमें राम की शक्ति पूजा, का, का ज़िक्र आता है, तुलसीदास जैसी एक रचना का ज़िक्र आता है जिसमें रामचरित, बल्कि कह सकते हैं गोस्वामी तुलसीदास के जीवन पर आधारित है।
हम्म। हम्म।
और बाद में एक तीसरी रचना जिसको सरोज स्मृति के नाम से हम जानते हैं और जो शोक गीत है उनकी बेटी पर, खुद उनकी बेटी की मृत्यु के बाद उन्होंने उसे लिखा था। और बेटी का सौंदर्य वर्णन, ये परंपरा हमारी हिंदी में मिलता नहीं है। हिंदी में शोक गीत की परंपरा भी नहीं है। हिंदी में हमारे यहाँ यह परंपरा भी नहीं है कि कोई बेटी अपनी ही बेटी के सौंदर्य का वर्णन करे।
हम्म।
दूसरी स्त्री के सौंदर्य का वर्णन का तो है, लेकिन अपने बेटी के सौंदर्य वर्णन की परंपरा भी हमारे यहाँ नहीं है।
हम्म।
तो ये एक महत्वपूर्ण, निराला के यहाँ महत्वपूर्ण बात दिखाई पड़ेगी और बहुत ही ठसक के साथ उनकी वो रचनाएँ मिलेंगी।
जी। हम्म। हम्म।
एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि निराला के यहाँ आप पाएँगे कि इनके यहाँ पूरी की पूरी हिंदी की परंपरा, जिसको कहते हैं हिंदी साहित्य की एक परंपरा, हज़ारों वर्ष की जो परंपरा पीछे की थी, वो सारी परंपरा की अनुगूंज इनकी कविताओं में सुनाई पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
यही नहीं, हिंदी साहित्य का ही नहीं, बांग्ला साहित्य का की परंपरा, उर्दू की परंपरा और इसके साथ ही आप पाएँगे कि संस्कृत की परंपरा।
हम्म।
तो इनके यहाँ एक एक खास बात, अब भारतीय साहित्य, संस्कृत ही नहीं, क्योंकि बहुत से भारतीय साहित्य से परिचित थे, अवधी जानते थे, बाकायदा बांग्ला तो जानते ही जानते थे, और भी दूसरे साहित्य को अनुवाद के ज़रिए ज़रूर पढ़ते थे, कई भाषाओं का थोड़ा ज्ञान था, अंग्रेज़ी जानते थे, अंग्रेज़ी साहित्य इन्होंने पढ़ा हुआ था काफ़ी, तो इसलिए इनके यहाँ अनुगूंज पूरी भारतीय साहित्य की परंपरा का मिलता है और ये महत्वपूर्ण बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जब मैं परंपरा कह रही हूँ तो महत्वपूर्ण बात हमारे विद्यार्थियों को ये जान लेना चाहिए, जब हम लोग परंपरा कहते हैं तो हमारे जहन में ये आता है कि परंपरा मतलब जैसे उसका कोई प्रभाव सिर्फ दिखाई पड़ता है, बिल्कुल नहीं।
हम्म।
जब मैं परंपरा का नाम लेती हूँ तो परंपरा का मतलब होता है कि किसी भी बात को आगे बढ़ाना, ना कि उसके ठहरे हुए रूप को ज्यों का त्यों प्रस्तुत कर देना, बिल्कुल भी नहीं।
हम्म।
तो जैसे जो हमारे हिंदी साहित्य की परंपरा थी, संस्कृत साहित्य की परंपरा थी या भारतीय साहित्य की परंपरा थी, उसकी एक अनुगूंज है। मैं कविता पर चर्चा करते समय इस पर बात भी करूंगी। तो ये परंपरा को आगे बढ़ाया है, ये इनकी खास विशेषताएं थी।
जी। हम्म।
इनकी पहली कविता जूही की कली मानी जाती है, जो 1916 में प्रकाशित हुई थी।
हम्म। हम्म।
और आप पाएंगे कि जूही की कली को आप पढ़ते ही आप जान पाएंगे कि इनकी जो शुरुआती कविता जब इस तरह की है, इतनी सुगठित, इतनी सुव्यवस्थित, इतनी ज़्यादा बिंबात्मकता उसकी गजब की है और ध्वन्यात्मकता गजब की है, तो उस उसको पढ़कर ही आपको समझ में आ जाएगा कि एक काफ़ी फैलाव, काफ़ी विस्तार जो इनकी कविता का एक जो बड़ा फलक दिखाई पड़ता है, वो बड़ा फलक उसमें दिखाई पड़ेगा।
जी। हम्म। जी।
तो ये इनकी कविता की विशेषता है। एक और एक विशेषता है समस्त पदावली, क्योंकि इनकी भाषा जो है ना, खासतौर से बादल राग जिस पर आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं, उसमें भी आप समस्त पदावली देखेंगे।
हम्म। जी।
समस्त पदावली जब मैं कह रही हूँ तो समास से युक्त पदावली।
हम्म।
समास से युक्त पदावली जब मैं कह रही हूँ तो इसका मतलब कि पूरा पूरा वाक्य न लिख करके हाइफन से, जिसको हम लोग कहते हैं समस्त जोड़ना, दो शब्दों को जोड़ करके बहुत सारे शब्दों को एक साथ गूंथ करके प्रस्तुत कर देना, जो संस्कृत की विशेषता है।
हम्म। जी।
संस्कृत में ये दिखाई पड़ता है। तो ये यहाँ पर इनके यहाँ दिखाई पड़ेगी, जिसका इन्होंने बहुत ही खूबसूरत प्रयोग किया है, इनके यहाँ दिखाई पड़ेगी।
हम्म।
और उर्दू साहित्य का जो मैंने कहा, हिंदी साहित्य की परंपरा है ही, और इनकी अंतिम कविता पत्रोत्कंठित जीवन का विष बुझा हुआ है, ये भी हमारे बच्चों को जानना चाहिए।
जी। हम्म।
काफ़ी महत्वपूर्ण कविता है पत्रोत्कंठित जीवन, 18 पंक्तियों की कविता है।
जी।
और मैंने तीन लंबी कविताओं का जिक्र किया, उन तीन लंबी कविताओं की तरह इसमें भी आप पाएंगे कि आप महाकाव्यात्मक स्वरूप दिखाई पड़ेंगे, बल्कि बादल राग का मैं कहूँगी कि बादल राग की परिणति उसमें दिखाई पड़ती है।
हम्म। हम्म।
तो ये इनकी खास विशेषता है।
हम्म।
इससे हम क्यों ना हम वीडियो वीडियो पर तब तक आप हम बादल राग पर चर्चा शुरू करें, इसके साथ ही हम थोड़ी सी एक सुन लें, छोटी सी झलकी सी है बादल राग की पहला पहले खंड का वो वीडियो है, एक बार हम अपने विद्यार्थियों को सुना दें।
हम्म। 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 जी।
मैं इसके साथ ही बता दूं कि बहुत से ऋतुओं पर इन्होंने कविताएं लिखी हैं, केवल वर्षा ऋतु पर नहीं।
झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर। राग अमर अंबर में भरा निज घोर। झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर। गरज घन घोर। झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर।
जी।
आपने देखा ये ये पहली कविता है बादल राग, इनकी अनामिका में संकलित है। अनामिका इनका पहला संग्रह है, मैंने पहले ही बताया था 1923 में प्रकाशित हुई थी। तो अनामिका पहला संग्रह है और बादल राग उसी में संकलित है। बादल राग के छह खंड हैं, एक ही नहीं है, छह खंड हैं। इसके पहले हमारे साथियों आप जान लीजिए कि वर्षा ऋतु इनको बहुत पसंद रहा। ऋतु तो इनको वसंत भी बहुत पसंद रहा।
हम्म।
मैं ही वसंत का अग्रदूत जब कहते हैं तो कहीं ना कहीं वसंत से एक जो उनका जुड़ाव है उस बात को वो प्रस्तावित कर रहे हैं।
हम्म।
लेकिन वर्षा ऋतु इसका आप ध्यान दें, हम लोगों ने कोशिश की, देखा जाना, निराला पर हमने काम किया तो पाया कि बावन तिरपन कविताएं कविताएं लगभग बावन तिरपन कविताएं ऐसी हैं इनकी जो सिर्फ वर्षा ऋतु पर हैं।
हम्म।
वर्षा ऋतु के विविध रूप, बादल के विविध रूप उसमें दिखाई पड़ेंगे, तो अनेक रूपों में बादल उनके यहाँ आता है।
जी। हम्म।
अच्छा, और महत्वपूर्ण बात यह है कि बादल जब इनके यहाँ आता है तो पा-, कुल पावन तिरपन मैंने कविताएं बताई, इनमें से कुल पाँच छः कविताएं ऐसी हैं जो पारंपरिक हैं।
हम्म। जी।
पारंपरिक जब मैं कह रही हूँ तो हमारे विद्यार्थियों को ये जान लेना चाहिए कि दो शब्दों का प्रयोग हमारे यहाँ खूब किया जाता है। एक कहा जाता है प्रकृति जब आए तो आलंबन के रूप में, और प्रकृति जब आए तो उद्दीपन के रूप में।
हम्म।
ये दो बातें शास्त्रीय शब्दावली है ये।
जी।
साथियों, मैं बता दूं कि इनके यहाँ आलंबन और उद्दीपन इन दोनों से मुक्त है ये बादल बादल की कविताएं।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए कि ना केवल प्रकृति चित्रण के लिए प्रकृति का वर्णन करते हैं और ना केवल किसी की भावनाओं को उद्दीप्त करने के लिए प्रकृति को उद्दीपन के रूप में लिया है, बल्कि यहाँ तो इनके यहाँ प्रकृति संबंधी जो कविताएं हैं, खासतौर से बादल संबंधी जो कविताएं हैं, ये ऋतु प्रार्थनाएं हैं, जिसको प्रपत्ति भाव, भक्ति भाव जिसको हम लोग कहेंगे कि ऋतु के प्रति प्रार्थनाएं हैं, ये अपने आप में अलग है।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
पूरी की पूरी बादल राग में ऐसा नहीं दिखाई पड़ेगा जो इनके यहाँ दिखाई पड़ रहा है।
जी।
ये महत्वपूर्ण बात है।
जी। मैम, हमने कवि निराला के बारे में तो काफ़ी कुछ जान लिया, अ, हमने संगीत में काफ़ी राग सुने हैं, लेकिन अब मैं जानना चाहूँगी कि आखिरकार ये बादल राग जो है इसमें क्या कुछ है, इसके बारे में बताइए।
जी हम्म। जी हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल, बहुत सुंदर क्वेश्चन है, सवाल है, क्योंकि अक्सर विद्यार्थियों के मन में ये सवाल उठता है कि राग तो बहुत सारे हमारे यहाँ कहेंगे, बादल राग जैसी कोई राग हो
जी। और हमने ज़्यादातर सुना है संगीत में राग हम सुनने में होता है।
हाँ हाँ सुना नहीं है बादल राग। तो ये ये एक महत्वपूर्ण है, ये निराला का बनाया हुआ राग है, निराला राग इसे कह सकती हैं आप, बादल राग है, क्योंकि इन्होंने खुद ये बनाया है, चूंकि संगीत से बहुत इनको प्यार था, प्रेम था, और संगीत का प्रेम कह सकते हैं।
जी। हम्म। जी।
अब राग करता क्या है, राग क्या करता है, व्यवस्थित लय एक होता है उसमें, और किसी एक चरम परिणति तक उसको ले जाता है।
हम्म। हम्म।
तो बादल राग जैसी छह कविताएं लिख करके कहीं ना कहीं एक उद्देश्य, जिसको कह सकते हैं कि जिसको इन्होंने बुराई के खिलाफ बगावत की एक ढंग को कला कहा है इन्होंने।
हम्म।
इस कविता को पूरी इन्होंने, इनका एक निबंध है प्रबंध प्रतिमा में, मेरे गीत और कला, उस निबंध का नाम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस निबंध में खुद बादल राग कविता पर निराला चर्चा करते हैं और वो कहते हैं कि मेरी जो ये कविताएं हैं वो कैसी हैं, बुराई के खिलाफ बगावत की ढंग यहाँ कला बन गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बुराई के खिलाफ, यानी आप इसी से समझ सकती हैं कि बुराई के खिलाफ यह कविता एक स्वर दे रही है और वही राग की तरह, एक कला की तरह प्रस्तुत कर रहे हैं।
जी।
तो ये बिल्कुल एक नया राग बनाना, मैं वही कह रही हूँ बार बार कि निराला कहीं ना कहीं मन में उनके संगीत चल रहा था, वो बार बार कहते थे एक निराला संगीत की रचना हो, तो निराला राग की तरह से ये बादल राग इन्होंने, और बादल का स्वभाव निराला के स्वभाव से कुछ अलग नहीं है, उसी तरह का उद्दाम चरित्र, उसी तरह का सम्राट की तरह, उसी तरह का वो पारावार, उसी तरह का विप्लव आप दिखाएंगे, विप्लव रूप दिखाई पड़ेगा, क्रांतिकारी रूप दिखाई पड़ेगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये महत्वपूर्ण। एक और बात समझ लेना है, हम कविता पर आए इससे पहले एक और बात समझ लेना जरूरी है कि बादल संबंधी कविताएं, बादल पर रविन्द्रनाथ टैगोर ने भी लिखी है, पंत ने भी लिखी है और खुद तुलसीदास ने भी लिखी है।
हम्म।
लेकिन उन कविताओं में और इनमें थोड़ा फ़र्क आप पाएँगे। क्यों? क्योंकि जब रविन्द्रनाथ टैगोर की यहाँ यह कविता आती है, जैसे मैं आपको कहूँ, घन जटाए घटा घनाए आंधार आकाश माझे पाताए पाताए टुपुर टुपुर नुपुर मधुर बाजे, तो जब वो कहते हैं तो रविन्द्रनाथ के यहाँ जब आता है तो एक सौंदर्य तो है बादल का, साथ ही आप थोड़ा भय भी कहीं है आगे चल करके, जिसका वो आंधार अम्बरे प्रचंड डमरू जब वो कहते हैं तो एक भय का भाव भी आता है।
हम्म। हम्म।
पंत के यहाँ जब यह आता है, कभी अचानक भूतों का सा, जिसका शीर्षक है कविता का बादल, तो कभी अचानक भूतों का सा प्रकटा विकट महा आकार, कड़क कड़क जब हंसते हम सब थर्रा उठता है संसार।
हम्म। हम्म।
तो पंत के यहाँ ये आता है तो एक फिर भय की तरह आता है, चमत्कारिक रूप से आता है।
हम्म।
इसी तरह तुलसी के यहाँ आता है, भूमि परत भा डाबर पानी, जिमि जीवही माया लपटानी।
हम्म। हम्म।
ये वेद का वाक्य है, माया और वे इसको जीव से लपटाने का जो माया के साथ जीव का संबंध, तो वेद के वाक्य को उन्होंने एक पारंपरिक रूप से यहाँ प्रस्तुत, यानी सबने जो बादल का प्रयोग किया है वो इस क्रांति के रूप में, क्रांति दूत के रूप में नहीं किया है।
हम्म। हम्म।
इन सब के यहाँ कहीं भय दिखाई पड़ेगा, कहीं चमत्कार दिखाई पड़ेगा, कहीं वेद का दार्शनिक स्वरूप दिखाई पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
निराला ने इसको क्या किया है, एक क्रांति दूत की तरह इसको सामने रख दिया है।
हम्म।
इनका जो पहला है झूम झूम, जिसको अभी हम लोगों ने सुना, गीत आपने सुना, झूम झूम मृदु गरज गरज घनघोर, तो पहला जो गीत है उसमें एक ध्वन्यात्मकता दिखाई पड़ेगी, ध्वनि का आरोह अवरोह, जिसको आप कह सकते हैं कि शब्द लास्य, शब्दों का एक नृत्य, जैसे वर्षा की बूंदें गिरती हैं वैसे शब्दों का एक गिरना दिखाई पड़ता है, उनके आरोह अवरोह उसमें खूब दिखाई पड़ेगी, ध्वन्यात्मकता खूब दिखाई पड़ेगी और समस्त पदावली तो है ही।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो लेकिन दूसरा जो उनका खंड है, मैंने छह खंडों में कहा कि बादल राग छह खंडों में है, जो दूसरा खंड है उसमें क्रांति का स्वर आता है, उसमें उसको क्रांति के प्रतीक के रूप में वो लेते हैं।
हम्म। जी।
वहाँ पर समीर रथ पर बादल को बैठा हुआ देखते हैं, हवा के रथ पर, समीर रथ पर बैठा हुआ देखते हैं, वो रूपक लेकर के चलते हैं।
हम्म। हम्म।
और तीसरा जो खंड आता है, तीसरे में आप देखेंगे कि ज़्यादातर संबोधनों का प्रयोग होता है।
हम्म।
तीसरे खंड में आता है। मैं थोड़ा थोड़ा बता दूं बच्चों, विद्यार्थियों को, हालांकि उन्हें जरूर खोल करके देखना चाहिए कि छह खंडों में क्या कहा गया है।
हम्म।
हमने तो सिर्फ एक खंड लिया है, लेकिन छह खंडों में क्या बात कही गई है।
जी।
तीसरे खंड में संबोधन आ रहे हैं, कहते हैं ऐ सम्राट, ऐ प्लावन, ऐ, ऐ अपार कामनाओं के प्राण, बाधा रहित विराट, ऐ विप्लव के प्लावन, सावन घोर गगन के, ऐ सम्राट, अरे वर्ष के हर्ष।
हम्म। हम्म।
ये सारे संबोधन है। किसी मतलब उसको आह्वान कर रहे हैं, बादल का आह्वान कर रहे हैं, पुकार रहे हैं कि तुम आओ, तुम किसी भी रूप में आओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
दिव्या, ये महत्वपूर्ण बात है कि बावन तिरपन कविताओं में जब बादल बार बार आता है उनके घूम फिर कर, ये सोचने की बात है कि आखिर क्यों आता होगा।
जी। हम्म। हम्म।
इसका ये मतलब हुआ कि बहुत लिखने के बाद भी, कई तरीके से लिखने के बाद भी कवि को संतुष्टि नहीं हो रही है। उसको लग रहा है कि जो बात कहनी थी वो बात पूरी तरह से आ नहीं रही है।
और कहीं ना कहीं उनके जहन में ये भी होगा कि अगर हम बादल पे कितना भी लिखा जाए, कितना भी लिखा जाए तो वो कम ही है।
हाँ। बिल्कुल, ये भी सही बात है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये दिमाग में उनके घूम रहा है और कितना कई तरह से उसको प्रस्तुत कर रहे हैं, अलग-अलग तरीके से नृत्य करते हुए भाषा।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो हम चौथे में दूसरा जो मैंने आपको बताया कि जिसमें समीर रथ पर जा रहा है, तीसरे में मैंने बताया आपको कि संबोधनों का प्रयोग किया है, फिर चौथे पांचवें में जो खंड है, चौथा और पांचवा खंड, उसमें आप देखेंगे कि फिर से वह थोड़ा सम पे आ गया है, सिर्फ थोड़ा उसमें सौंदर्य भी है, वहाँ क्रांति का वह उग्र रूप नहीं दिखाई पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
छठे में आकर के दूसरे का एक विस्तार दिखाई पड़ता है, दूसरे खंड का, जहाँ फिर से समीर सागर आता है, वहाँ समीर रथ है और छठे में समीर सागर आता है।
जी। हम्म।
अब इस कविता को हम एक बार पढ़ करके देख लेते हैं हमारे विद्यार्थियों के सामने।
जी। हम्म।
बादल राग कविता। तिरती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया, जग के दग्ध हृदय पर निर्दय विप्लव की प्लावित माया। यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से, घन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, उर्मे पृथ्वी के आशाओं से नवजीवन की ऊंचा कर सिर ताक रहे हैं ऐ विप्लव के बादल। फिर फिर बार बार गर्जन, वर्षण है मूसलधार, हृदय थाम लेता संसार, सुन सुन घोर ब्रज हुंकार। अशनिपात से शापित उन्नत शत शत वीर, शत विक्षत हत अचल शरीर, गगन स्पर्धी गगन स्पर्शी स्पर्धाधीर, हंसते हैं छोटे पौधे लघु भार, शस्य अपार हिल हिल खिल खिल हाथ हिलाते, तुझे बुलाते, विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते। अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जल प्लाव विप्लव प्लावन।
हम्म।
क्षुद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर, रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर, शैशव का सुकुमार शरीर। रुद्ध कोश है क्षुब्ध तोष, अंगना अंग से लिपटे भी आतंक अंक पर कांप रहे हैं, धनी वज्र गर्जन से बादल त्रस्त नयन मुख ढांप रहे हैं। जीर्ण बाहु है क्षीण शरीर, तुझे बुलाता कृषक अधीर। ऐ विप्लव के वीर चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्र ही है आधार, ऐ जीवन के पारावार। इसको हम तीन तरह से समझने की कोशिश करते हैं। पहले खंड में, पहले हिस्से में एक युद्ध की भूमि, एक युद्ध का चित्रण है।
हम्म।
अच्छा, मैं पहले ही बता दूं कि जब निराला के यहाँ ये बादल आता है और युद्ध की तरह से ले चलता है, युद्ध का एक बिंब आता है, तो निराला के यहाँ ये सर्जनात्मक रूप में आता है, कभी भी विध्वंस के रूप में नहीं आता है, ये सर्जनात्मक रूप में आया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बादल सर्जनात्मक, बादल का एक तहस नहस कर देने वाला विनाशकारी रूप बहुत सी जगहों पर आया है, बहुत से कवियों ने किया है, लेकिन इनके यहाँ वह विनाशकारी रूप में नहीं आ रहा है।
हम्म। हम्म।
यहाँ आम आदमी उसको पुकार रहा है, तुम आओ, जैसे किसान पुकार रहा हो कि सूखा पड़ा हुआ है, तुम आओ, खेतों में फसल आए, तो उसको वो जरूर प्लावन शब्द आया है, लेकिन उन्होंने सर्जनात्मक रूप में, क्योंकि अब सब कुछ एक बार ऐसा है कि एक नया नई शुरुआत हो, हमेशा एक नई शुरुआत की कल्पना करते हुए बादल को ले रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसमें तीन खंडों में इस कविता के इस खंड को बांट लें तो पहले खंड में जा रहा है एक रण तरी, तरी मतलब होता है नौका, तो एक युद्ध की नौका, युद्ध में यह नौका जा रही है और ये कहाँ है, यहाँ यहाँ पहले ही आया है समीर सागर, समीर सागर, समीर समीर ये रूपक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक सागर के में यह नौका जा रही है और यह नौका धीरे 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 एक प्लावन की ओर जा रही है, धीरे धीरे बाढ़ की ओर जा रही है। पहला बिंब ही आया है, बाढ़ का बिंब है, नौका चल रही है और नौका धीरे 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 युद्ध की भूमि पर आगे बढ़ रही है।
जी। हम्म।
दूसरे खंड में वो भूमि थी, स्थल था, यहाँ सागर है, बस फर्क इतना है, गहराई आगे बढ़ती चली गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
घन भेरी गर्जन और इसकी जो गर्जना तर्जना सुनाई पड़ रही है, इस गर्जना तर्जना से बढ़ आगे बढ़ रही है।
जी।
ठीक, अब दूसरे खंड में जैसे ही आप आ जाएं यहाँ पर कि अशनपात से शापित उन्नत शत वीरशत विक्षत हत अचल शरीर।
हम्म। हम्म।
अब देखिए एक छोटे छोटे पौधों का जिक्र आता है। पहले खंड में वो निश्चित नहीं है, अनिश्चित सा है, अस्थिर सुख विशेषण का प्रयोग किया है, अस्थिर सुख, जो स्थिर नहीं है, अस्थिर चंचल है, मतलब सुख भी पता नहीं कि कौन सा सुख आएगा, बदलाव जो होगा वो कैसा होगा, वो उसका स्वरूप कैसा होगा नहीं मालूम, उस स्वरूप की आह्वान जरूर कर रहा है लेकिन पता नहीं कैसा होगा, और उसलिए अस्थिर सुख विशेषण प्रयोग किया, सुख के लिए अस्थिर सुख।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आगे जब, लेकिन तुरंत वो कहता है कि नहीं, जब आप खुद देखिएगा या हमारे विद्यार्थी भी जानते होंगे कि हमारे जीवन में कोई जब संकट आता है तब हमें लगता है कि पता नहीं ये खत्म होगा कि नहीं होता। अब जैसे कोरोना ही देख लीजिए, पता नहीं ये खत्म होगा कि नहीं होगा, हम लोगों को ये लगता है, लेकिन जैसे ही ये ख्याल हमारे मन में आता है, दूसरे ही क्षण एक पता नहीं कहाँ की ताकत आती है, पता नहीं कहाँ से एक आवाज़ आती है और वो कहता है कि नहीं नहीं, जैसे सब कुछ खत्म हुआ है वैसे यह भी खत्म होगा, इसका भी अंत होना है।
हम्म। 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 जी।
तो एकदम दूसरे खंड में देखिए, पहले में वो युद्ध की नौका जा रही है, लेकिन दूसरे खंड में तुरंत कवि कहता है कि क्षत विक्षत जो ये जो किसी तरह से जो प्लावन आया है और उस प्लावन के कारण ये जो छोटे छोटे पौधे इधर उधर बिखर झुक गए हैं, छोटे छोटे पौधे हैं वो लुढ़क गए हैं, झुक गए हैं, वो क्या कर रहे हैं, शस्य अपार, वो हंस रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब उनके जिंदगी में खुशियां आ रही हैं, खिल खिल हंस, कह रहे हैं हिल हिल खिल खिल हाथ हिलाते, जैसे छोटे बच्चे खेलते नहीं हैं वैसे ही जैसे ये पौधे छोटे छोटे खड़े हो गए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
अब अभी तो झुक गए थे, अब धीरे धीरे खड़े हो गए हैं और खड़े होकर के जैसे वो हिल हिल करके कह रहे हैं कि तुम आओ तुम आओ, तुम्हारा आह्वान कर रहे हैं, वो पुकार रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहले बाकी कवियों के यहाँ अधिक, अधिकांश कवियों के यहाँ क्या होता है, वो बादल को कहते हैं विनाशकारी है, तुम जाओ, ये कहता है तुम आओ, <laughs> तुम आओ, तुम्हारा आह्वान कर रहे हैं, तुम्हें पुकार रहे हैं, तुझे बुलाते।
हम्म।
बहुत सुंदर बिंब है कि छोटे बच्चों की तरह वो तुम्हें पुकार, पुकार रहे हैं, तुम्हें बुला रहे हैं।
हम्म।
विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते।
जी।
बड़ा महत्वपूर्ण है कि जो छोटे हैं, अब जैसे आपने देखा होगा जब तेज वर्षा होती है, हमारा खुद का अनुभव है, हमारे विद्यार्थी जानते होंगे इस बात को कि जब तेज वर्षा होती है, इधर भी छो भी रही है, जब तेज वर्षा होती है तो क्या होता है, तो बड़े-बड़े पेड़ तो आप अगले दिन पाएंगे कि गिरे हुए पड़े हैं, बड़े-बड़े पेड़ तो गिर जाते हैं आंधी तूफान से, लेकिन छोटे-छोटे पौधे जो होते हैं वो नहीं गिरते हैं, वो जरा सा लुढ़कते हैं फिर खड़े हो जाते हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। जी।
वो सुबह के समय आप देखेंगे वो तो हंसते हुए मुस्कुराते हुए दिखाई पड़ेंगे, खिले हुए दिखाई पड़ेंगे।
हम्म।
ये जो दृश्य है, अगर इसका हम अभिधा में अर्थ समझने की कोशिश करें तो यही है कि सीधा सीधा छोटे छोटे तो बिल्कुल हंसते हुए खिलखिलाते हुए दिखाई पड़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
बिल्कुल इसी तरह से अब जब क्रांति के रूप में इस रूपक को ले लिया जाए, मान लीजिए कि कोई परिवर्तन होता है, सामाजिक परिवर्तन होता है, तो सामाजिक परिवर्तन हमेशा जो सामान्य लोग हैं, आम मानव है, लघु मानव जिसको हम लोग कहते हैं, साधारण मनुष्य, किसान हो सकता है, मजदूर हो सकता है, कोई भी हो सकता है, उस साधारण मनुष्य के लिए हमेशा खुशियां ले आने वाला था। बदलाव हमेशा उनके लिए महत्वपूर्ण होता है।
हम्म।
बदलाव अट्टालिकाओं के लिए महत्वपूर्ण नहीं होता है, बदलाव धनी लोगों के लिए महत्व, बदलाव उनको गिरा भी सकता है।
जी।
वो हो सकता है कि जब कोई परिवर्तन हो, क्रांतिकारी परिवर्तन हो, तो हो सकता है वो धराशायी हो जाए, लेकिन ये छोटे धीरे धीरे खड़े होंगे।
हम्म। हम्म।
ये, ये एक रूपक लिया इन्होंने पौधों का, फसलों का, लेकिन फसलों के रूपक के माध्यम से इन्होंने एक सामाजिक परिवर्तन की बात कह दी है।
हम्म। जी।
बिल्कुल आगे जाएंगे इसी में अगर आप देखेंगे अट्टालिका नहीं है, तीसरा खंड अगर हम इसको ले लिए, दो खंडों की बात मैंने की, तीसरे खंड में इस कविता को अगर हम ले लें तो कहता है कवि कि तीसरे खंड में वो आते आते कहता है कि अट्टालिकाओं में जो रहने वाले लोग हैं, अट्टालिका नहीं है आतंक भवन, जो अट्टालिकाओं में बड़े बड़े महलों में जो लोग रहने वाले लोग हैं, उन लोगों के क्या स्थिति क्या है जब बादल आ रहा है, जब इस तरह से तूफान की स्थिति हो रही है, तो उनकी स्थिति क्या है, वो तो अपना मुंह छुपाए बैठे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
<laughs> कहा आतंक अंक, उनके हृदय पर आतंक छाया हुआ है, वो डरे हुए हैं, और डरे हुए क्योंकि बदलाव उनको, उनके लिए संकट की स्थिति पैदा कर सकता है, तो वो डरे हुए हैं।
जी।
लेकिन आम आदमी नहीं, जैसे उन फसलों की तरह मुस्कुरा रहा है, और वो जाकर के अपनी अपनी अंगना, मतलब अपनी प्रियाओं के, अपनी पत्नियों के सीने में मुँह छुपाए बैठे हैं। जैसे कोई हारा हुआ मनुष्य हार करके किसी के सीने में मुंह छुपा कर बैठ जाए, वैसे वो मुंह छुपा करके बैठ गए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन ये ऐसा आने वाला समय है, लेकिन ये छोटे छोटे पौधे, छोटे छोटे लोग, आम मानव, लघु मानव, जो है किसान, मजदूर, इनमें वो डर नहीं है, इनमें वो भय नहीं है, वो तो बुला रहे हैं, वो तो आह्वान कर रहे हैं, पुकार रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर कह रहे हैं जीर्ण बाहु लस्ट, लास्ट अंतिम हम लोग देख लें तो जीर्ण बाहु है क्षीण शरीर तुझे बुलाता कृषक धीर।
पूरे छह खंडों की इस कविता का अंत होता है कि ये किसान तुम्हें पुकार रहा है, इस किसान को तुम्हारी ज़रूरत है, इस इस सूखी धरती को तुम्हारी ज़रूरत है, इस आम आदमी को तुम्हारी ज़रूरत है, आम आदमी को इस तरह के बदलाव की ज़रूरत है और इनको इस तरह की सूखी धरती को प्यास पानी की ज़रूरत है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
ये एक सर्जनात्मक रूप में आ रहा है, हाड़ मात्र ही है आधार ए जीवन के पारावार। इसके जीवन को दूसरे नौ तरह ले जाओ, ये नौका जो चल रही है ये नौका उसको पार उतारेगी, एक नया जीवन शुरू होगा, नई शुरुआत होगी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो नए जीवन की शुरुआत की कल्पना से कविता का अंत होता है, मैंने पहले ही कहा था।
हम्म।
तो बहुत सी भाषा संबंधी विशेषताएं हैं, अगर आप कहें तो उस पर हम आगे चर्चा कर लें आगे की पंक्तियों को, क्योंकि हमारे पास थोड़ा सा ही शायद समय है।
जी। जी। हम्म हम्म हम्म।
इसमें आज पूरी कविता में दोस्तों आप लोगों को देखना चाहिए कि कितने विशेषण आए हैं, जिसको मैंने कहा अस्थिर सुख, पहला विशेषण तो यही है।
हम्म।
आप और विशेषण पर चले जाइए, आगे चलते जाइए, प्रफुल्ल जलज, आप ढूंढिए कि कितने विशेषण आए हैं और किन किन रूपों में आए हैं, इसको आप जरूर प्रयोग करिएगा।
हम्म।
जैसे अचल शरीर विशेषण आया है, फिर इन्होंने आगे प्रयोग किया है प्रफुल्ल जलज, फिर कहा है सुकुमार शरीर, फिर कहा है आतंक अंक, त्रस्त नयन, जीर्ण बाहु, बाहु के लिए जीर्ण शब्द विशेषण के रूप में आया है। तो ये दस, लगभग दस से ग्यारह विशेषण तो मेरे ध्यान में अभी तुरंत आ गए। आप इन विशेषणों को खोजिए और इन विशेषणों के प्रयोग से कविता में कैसा अर्थ सौंदर्य पैदा हुआ है इसको आप लिखिए, इसको आप लिखने की कोशिश करिए, क्योंकि भाषा सीखना, क्योंकि इसकी जगह कोई दूसरा विशेषण होता तो क्या कविता में यह प्रभाव उत्पन्न होता, इसको भी हमें देखने की ज़रूरत है।
जी। हम्म। हम्म।
तो पहले तो आप विशेषणों पर काम किए।
जी।
एक दूसरा जो बहुत महत्वपूर्ण बात है, यह भी हमें करना चाहिए कि प्रकृति के कई रूप इसमें आए हैं। एक तो आया है बिल्कुल प्लावन का रूप, यानी बाढ़ वाला रूप, बिल्कुल बहा ले जाने वाला सब कुछ।
जी।
एक रूप आया है संरचनात्मक रूप, और भी कई रूप आए हैं, ये तो मैं दो कह रही हूँ।
हम्म।
एक आया है अंगना अंग, जो अपनी अपनी पत्नियों के सीने में मुंह छुपाए बैठे हुए हैं, तो ये भी एक बिंब है। तो तीन तरह के रूपक और बिंब आए हैं।
जी।
अगर आपको इनमें और कोई रूपक बिंब नजर आ रहा आता है तो उसे भी ढूंढिए। ये दो तीन जो मैंने आपको गिनाए, तो इनमें से कौन सा रूपक आपको पसंद है, कौन सा बिंब पसंद है प्रकृति का और क्यों पसंद है।
हम्म।
क्योंकि अगर मान लीजिए तुझे बुलाते कृषक अधीर पसंद है तो क्यों पसंद है, यह भी कहना चाहिए कि आखिर कृषक का यह रूप क्यों पसंद है, बादल का यह रूप क्यों पसंद है।
हम्म।
और अगर हम कहते हैं कि छोटे ही बादल से विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते, अगर ये वाला बिंब आपको पसंद है तो आखिर क्यों, क्या इसलिए कि वो छोटे छोटे बच्चों के रूप में प्रस्तुत किया गया है, तो क्या यानी कि एक नए की शुरुआत छोटे से कल्पना की जा रही है।
हम्म। हम्म।
तो इन तरह इस तरह के रूपकों, इस तरह के बिंबों का प्रयोग क्यों और कैसे कवि करता है, यह भी हम लोगों को देखना चाहिए।
हम्म।
एक तीसरी और महत्वपूर्ण बात पर हम लोग जल्दी से चर्चा कर लें, <clears throat> संबोधनों पर चर्चा करिए।
जी।
इसमें भी कम से कम दो तीन संबंध संबोधन आए हैं। एक एक कह रहे हैं कि ए विप्लव के वीर, विप्लव के साथी, विप्लव के वीर, भाई वीर को कहते, अगर पंजाबी में प्रयोग करें तो वीर होता है भाई, है ना, और वीर का मतलब होता है, हम लोग अगर सामान्य अर्थों में कहें तो वीर जो बहुत ही बहादुर है, और एक वीर वीरना हमारे यूपी बिहार में भी भाई के रूप में प्रयोग होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो विप्लव का जो भाई है, जो क्रांति का ही एक रूप लेकर के आ रहा है, वो बादल, उस बादल का आह्वान, लेकिन उसको विध्वंसात्मक रूप में कभी नहीं याद कर रहा है, उसको बिल्कुल संरचनात्मक रूप में याद कर रहा है। इसलिए याद कर रहा है कि उसे ज़रूरत है कि कुछ बदलाव आए, जो बिल्कुल जिनके हाड़ मात्र रह गए हैं, जिनके शरीर, उनके जीवन में फिर से एक मुस्कुराहट आए, तो उस मुस्कुराहट के लिए वह उसको बुला रहा है। तो एक तो ये ऐसे संबोधन, अरे वर्ष के हर्ष, जो पिछली कविताओं में आया है, या आ, इसमें और भी कई आए हैं कि जो संबोधन है, ऐ सम्राट, ऐ उद्दाम, यानी जिस पर किसी का कोई अंकुश न हो। तो ये संबोधन संबोधन मुझे नहीं याद है कि किसी भी हिंदी कविता में, चाहे ये निराला की कविता को आप भूल जाइए, साथियों आप ढूंढिएगा कि किसी भी हिंदी कविता में एक साथ इतने सारे संबोधनों का प्रयोग, यानी इतनी एड्रेस कर रहा है कभी किस किस को और किस किस रूप में बादल को संबोधित कर रहा है, ये महत्वपूर्ण है।
जी। जी।
तो इन रूपों का महत्व क्या है, क्यों ऐसे शब्दों का प्रयोग किया, यानी बार बार और अलग अलग तरह से उसे बुला रहा है, आओ आओ, जैसे आह्वान कर रहा हो, और उस आह्वान और पुकार से इस कविता का अंत भी होता है, और अंत ही में पता चलता है कि यह कौन है जो हाड़ मांस जिसका शरीर रह चुका है, केवल हाड़, उनके लिए उसका आह्वान कर रहा है।
जी। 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 बहुत ही सुंदर कविता मैम जो आपके द्वारा एक्सप्लेन की गई, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
जी। किशोर मंच पर लाइव कार्यक्रम का सिलसिला लगातार जारी है। आप बने रहें किशोर मंच के साथ, देखते रहें किशोर मंच। और अगर आपका कोई सुझाव या प्रश्न है तो आप हमसे टोल फ्री नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम यहाँ पर आपका कोई पसंदीदा सब्जेक्ट से जुड़ा कोई विषय यहाँ पर दिखाना चाहें तो भी आप हमें हमारे टोल फ्री नंबर पर संपर्क करके बता सकते हैं। लेकिन अभी के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त लेती हूँ। नमस्कार।